नमस्कार, मैं Sushila Rai Dimri, welcome to my channel Roz ki Rasoi. आज मैं जीरा और अजवाइन के बारे में कुछ बातें शेयर करूंगी। दोस्तों, जीरा एक ऐसा मसाला है जिसके पौधे के हर एक फल के बीजों को सुखाकर हमारे खाने में साबुत या पिसा हुआ मसाले के रूप में प्रयोग किया जाता है। यह दिखने में सौंफ की तरह होती है, लेकिन इसका रंग हल्का भूरा तथा हल्का काला होता है। जीरे को हम खुशबू वाला मसाला भी कह सकते हैं। जीरे का पानी त्वचा के लिए, वज़न कम करने तथा एनीमिया को दूर करने में बहुत सहायक होता है। पेट दर्द, उल्टी, पाचन आदि के उपचार में भी इसका प्रयोग किया जाता है। जीरे में एंटीविरोधी गुण होते हैं जो शुगर के मरीजों के लिए अच्छा माना जाता है। जीरे का इस्तेमाल दाल, सब्जी, सूप, अचार, सॉस बनाने के लिए किया जाता है। जीरा विटामिन ई से भरपूर होता है। आयुर्वेद में भी जीरे का बहुत महत्व बताया गया है। जीरा में विटामिन ई, ए, सी और बी कॉम्प्लेक्स जैसे विटामिन भी काफ़ी मात्रा में पाए जाते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं अजवाइन की। अजवाइन भी हमारे भारतीय मसालों का ही एक हिस्सा है। जीरा और अजवाइन दोनों को हम एक दूसरे का साथी भी कह सकते हैं, क्योंकि इन दोनों के मिश्रण से या कह सकते हैं इनका पानी पीने से ना केवल ये हमारे मोटापे को कम करता है, बल्कि पेट के हाजमा को भी दुरुस्त करता है। जीरा और अजवाइन दोनों ही हमारे शरीर के पाचन तंत्र को मजबूत करते हैं। हमारी रोज़ की रसोई में इसके साथ ही इसका आयुर्वेद में आयुर्वेद में भी इसका बहुत प्रयोग किया जाता है। दांत का दर्द हो या कब्ज, अजवाइन का गर्म पानी पीने से बहुत फ़ायदा होता है। अजवाइन की तासीर गर्म होती है, इसलिए गर्मियों में इसका उपयोग कम करना चाहिए। दोस्तों, हम कह सकते हैं कि जीरा और अजवाइन दोनों ही मसाले सुगंध और पौष्टिकता से के साथ साथ गुणों की खान भी हैं। तो दोस्तों, ये थी कुछ बातें जो मैंने आपके साथ शेयर की। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी एक नई जानकारी के साथ। Thanks for watching Roz ki Rasoi.